हेलो बच्छों, गुड मॉनिंग, आज हमारा टॉपिक है आपका इंट्रोडक्शन टू गायर ऑपरेटिंग सिस्टम, उसी पार्ट का, सेगेंड पार्ट है आपका, पार्ट टू, इसमें हम धोर चीज अपढ़ेंगे आज के, उसमें विल्डोस 10 टेस्टॉप और कॉंपोन बच्छारी विल्डोस 10 टेस्ट लोगिन करते है हैं, तो लोगिन करने पर वो होती है है, जैसे आप अगर पर yeni अगरा पर क्या होता है कि हम क्रिफ कि Cuando दीशें करने के बम पर जाख टेkkा हूं, इसको क्या रिंशिप लागिन करना जैसे अगर हम घर का घरेंगे जाना है तो हम लॉग लाएक जाते हैं लॉग की की अपने पास रहते हैं जब तक हमारे पास की है किसी और के पास नहीं है तो वह नहीं उपन कर सकेगा इसी टैप से इसका लोग इन आइडिया पासपर्ड होता है आपका नेक्स्ट चीज यह हो सबसे इसमें आपका है कि जैसे सबसे पहले क्याशी आती है आपकी डेस्टॉप, डेस्टॉप क्या है, तो डेस्टॉप जो होता है आपका, डेस्टॉप is the first screen that you see after booting, यानि कि booting करने के बाद में, जब आपका, जैसे आप computer switch on करते हैं, तो वो कुछ processing करता है, कुछ loading करता है, तो जो processing और loading है, उसी को हम booting बोलते हैं, यानि कि कुछ second या minute तक वो कुछ processing करता है, अंजर अपना software को हम कहाते हैं, फाइस को store करता है, एक साब collect करता है, तो उसी को हम booting बोलते हैं, एक तरीक से आप कह सकते हो, ओके, तो यह booting करने के बाद में, it is where all the icons are placed, जहां पर सारे icons आपके place हो जाती हैं, यानि कि दिखाई दिने लगते हैं आपक जहां, मतलब कि जो given programs हैं, आपके different programs हैं, वो आपके run करते हैं, ठीक है, वो आपका desktop होता है, तो desktop मैं आपको दिखाया कि यह आपकी figure है, वो desktop की होती है, यह जो black वाला area है, यानि कि बैसे तो पूरा ही एक desktop होता है, इस desktop पर यह आपके icons होते हैं, और icons के नाबार लीचे ज तो task bar के बाद में, आपका यहां पर यह जो corner होता है, left corner, इसमें आपका windows बनी भी होती है, windows जो होती है, आपकी start button के बाद में, यह आपका परावर में जो उसके icon है, एक छोटा से goal से होता है, वो होता है, Cortana, है ने, Cortana, उसके बाद में आपका यहां से देखा और यहां तक आपकी होती है quick launch bar quick launch bar जिसमें आपका web browser का इकान होता है और अधर आइगंस होते हैं और लाज्ट भी होता है आपका notification एरिया नोटिफिकेशन एरिया में क्या होगा आपका notification एरिया में और इक लिए आपका अलगए आइकन होता है और उस आइकन को जैसे आपका फालडर जो क्या करती है कि एक ब्रोक्राइब को रिप्रजेन्ट करती है या किसी फाल को या फोल्डर को है ओके तो आपकी बात होती है जो होती है जिस अबसती हूं से होतेimiento से ह 넣고 Kartin तो एक कोड़िए इंटु परिटिशन्म यह बैदि वहले होती है जैसे जी ड्राइब ड्राइब इस टैप से आपकी पार्टिशन में बद्रीज यह होती है फिर इस दिफरेंट आइकन फोरा श्टोरेज डिवाइज लाइगा सीडी और डिवीडी और पेंट ड्राइब और यह बाखी जो दिफरेंट आइगा होते हैं वह किसके लिए होते है यह बाखी है जो पार्टिशन करने के बाद में इस्टोरेज बाएजिक लाइक सीडी का वह आपको जैसे अगर स्टोर करना एको डाटाया सीडी से लेना है यह डीवीडी है आपका पेंट ड्राइब का यूस्वी पोर्ट होता है ठीक है उससे होता है अब आती अप्ती फा आइकन होता है इसके जो रही हम जितना भी डाटा कुछ भी कर अब करने के बाद मुफिएिये kanal आप상 संस्यellा हमाelig बिडिए अब और इंपरनीशिंगर के लिए आपने बिश्काराइब करने के बाद में आपको को दो दिन की छोटी चाहिए रिद्रा रहर है कि यह आपको अपने चाचा आना है तो वो आपकी फाइल से आपको कहा है । का आईकन आ जाता है ओके आपका आगला ऑप्ष्णै इसाइक लिन आइका उता है अइसाइकल भी निमागर पुरा कछ्रा का भुलता है वह कहां डालते हैं तो सबसे पहले कौछ रहे आपके या जो आपके पुडा कचर उठाने वाले आते हैं आपके सफाई करभी तो वह जो है जब हम उसमें पूडा कचर पूरा कचर डाल देते हैं तो वहां चला जाता है तो हमारे गल से अधर वाद सब्सक्राइब, लेकिन इससे पहले को फाइल है यानि कि आगर हमें कोई ंपोटैंटट फाइल है और वो हमने प्रुच्छ्ट्वीन में डाल दिया है तो वह हम क्या पर सकते हैं, उपसे उठा सकते हैं, तो इससे उठा सकते हैं बातकी सब्सक्तिक्रार्ण करते हैं उसमें और इसमें जाया फिर इंदुर्ट हो इसे बाइना देल वाइन अंगे जाःता हो जाए तो हमें ने हमसे ब्लेट हो गही है और इस्टोर करने पर जहां से हमने फाइल हो डिलीट करी थी वह वहीं पर ही आके पुट हो जाती है तो इसका यूज होता है नेक्स चीज आपकी एक पर आपकी और आपका यह फूल्डर के बहुत सारी फाइल होती है इसी त्रक्से एक फूल्डर के अंदर जैसे आप एक बुक हो है आपकी जो बुक के अंदर जो पेजिज होते है वह आप यह मान्दीचे फाइल है बूबर मुलिए और न में जो सारी सुपर्मिसिंशन तो पिल की है पर अब फोल्डर क्या आप फोल्डर बनने के यह आपका यलो गलर का क्या होगा फिर फोल्डर होगे तो इस अब फोल्डर इस चालेक्शन ऑप फाइस ओके अब हम एक फैक्ट पढ़ेंगे नोमोर का कि विंडोस उबन्तू एंड मैक वेस्ट मैंने लास्ट इडियो में आपको बताया था एक तो Windows होती है आपका operating system एक Mac वो ऐसा है आपका और एक आपका Ubuntu तो Ubuntu किसका था Linux का version था Linux operating system have a graphics user interface यानि कि GUI, GUI के पार्ट से ये आपका in GUI operating system you click the icons to give commands instead of typing text commands यानि कि इससे पहले आपकी एक चीज की इससे पहले हम जो पर करते थे वो काय पर करते थे CUI हमारा जो इससे पहले हम पर करते थे CUI कमार जैसे MS-DOS यानि कि Microsoft operating system इस डिस्क ऑपरेटिंग system ओके तो इसक ऑपरेटिंग सिस्टम जो डॉस हाई से पहले MS-DOS चलता था MS-DOS पे हम क्या कर सकते थे वहाँ पे हम जो फाइल बनाते थे वह टेक्स के रूम में बनाते थे वहाँ पे हम इसे step से गाये में जैसे हम पहुंस सारी फैसे 20 का अपयोग करते हैं उस step से हम उस चीज़ का अपयोग नहीं आपते थे सिस्टम की बात कर लेते हम तो इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट की बजाए हम इसको ऐसे बद करते हैं कि रहे इसके बाद में आपको इसके बाद में आपके बात करता हूं में टास्क बार की जो एक डेस्टॉप है माली जी यह डेस्ट पर और इसके डेस्टॉप पर चलाई होती है सब्से नीचे की साइडम्स में एक रमड़ा होती है बिलकुल नीचे अपकी वह कहला थी आपकी टास्क बाद वो टास्क बार जो है आपकी इसमें विसaking बडूर तक यां की क्विट करने पर की आपका उसमें आपको मिन्टो के आइकन पर आपका आजाता है इसके बनाबरन होता हैं वह आपका होता है जो आइकंस बागी के यहां पर है विक लॉंच बागी की जो बीच की जो एडिया होता है और उसके बाद में आपका जो होता है जो मनलगी और सबसे राश्ट में जो होता है बिल्कुल और यहां करें नहीं बिल्कुल कॉर्णर में एक आपका होता है जैसे आपने विंडू को बंड़ लगा है यानि कि आपने को यह फॉंक्शन भूल इस उसके तो बिना उसे ऊहरा अगर सब्सक्राइब करेंगे जब तक आप करसर दो नहीं जाने जाएगे तो आपका ऑपको डिस्प्लेय करेंगे यह होता है यानिया में किया होता है और आपका और ऑगलाउब और अदर शौने का इन रहा है यह तो नाओ आपका हम स्टार् ट्रशमार ऑप ऊस्टार्ट वाएं केहने कि हमारे जतनी वी धर आपके स्क्रीन पर आफ्सॉप के अंदर हfeldे कि आपका और प्रोंग्स सब्सक्राइब एक पावर पॉइंट है यह इसके राबा अधर पार्ट भी होते हैं जिसके अंदर आ जाते हैं अगें नौ इसके लाबा आपका औल था एप्स अप्पीर इंद अलफवेटिकल और और जितने भी एप्स वो आपके अलफवेटिकल और में होते हैं और you can scroll through these using a scroll bar on the right of the list यानि कि जो लिस्ट एक जो लिस्ट बनी भी होती है जिस चैप से एक आपकी लिस्ट बनके आप ही है और इसमें साइड में स्क्रॉल बार से हम उपर नीचे उसको कर सकते हैं यहां से स्क्रॉल बार कर लिए ऑप्शन दाता है वो आपको कर सकते हैं ठीक तो आपको शाओना किया होता है दीजीट अशिस्टेंट यह क्या है इस्तेर आसिस्टेंट है वाब दनके मैं Free अवाट प्र पर सब्सक्राइब रोब धोनी है लोकलनाए फोयो नियन हम शार्द भाडर नाएं थीक है और अधर अप्स तचरॉस्ट ह्एल कि यह सबस्क्राइब करेंग होगा पहले है तो आपको इसमें आफ सकते हैं ऑग एक क्या इसके 170 पूर तो आपका मिडल सेक्षन में और मिडल सेक्षन में यह जो सबसे ज्यादा इबूस होने वाले और इसेंट टैप्स होते हैं जो आपने अभी हाल फिलाल में जो आपने जैसे पॉल्स आप करते हों किसी को कॉलिंग करते हों कि देंट ऑपके देंट को यहां पर दिखाता है ऑके उसके पाद में आता है नोंटिफिकेशन एरिया क्या होता हैस्पेस डिट टाइंट इन स्पीकर आइकन उन्टिफिकर इकशन एडिया में आपका टाइंगा ठीक है और खाइंगे का स्पीट का इस पीकर इकन पी थे विह से और गड़ी इन गृडवी अगण उसमें डिवायों किस घूब। और यह जो मंदल की information को provide कराता है जो recognition मंदल की करता रहता है वो नहीं devices की on the computer पर और availability of software और कौन सो software उसमें available है वो आपको notification कर सकता है ठीक है उसके बाद में होता है था store desktop button saves time जो store desktop button होता है सब्सक्राइब कर सकते हैं और लास्ट पर बताया था notification area यह आपसा हो जाता है यहां पर notification area उसके लास्ट शीराश में बिल्बुल notification area के वो होता है आपका store desktop का वो होता है बटन saves time minimizing and restoring all of open windows and allows you to quickly view desktop यानि कि जितने ही आपने windows को लगी है उसको minimize करके एकदम से वो क्या अगर सब आपको desktop पर display करा देगा desktop आपको desktop पर जाना है तो आप उसका use कर सकते हैं तो your desktop will be displayed until you move the mouse pointer away from the snow desktop button okay तो now start button की बात करते हैं हम start button क्या करता कैसे use कर सकते है start button का start button कर सकते हैं इसको एक तरीका और है एक shortcut और है start button का वो क्या है आप keyword पर एक window icon बना हुआ होता है सबसे राष्ट में keyword पर क्या होता है window icon बना हुआ होता है left में आपका तो आपका जो window icon है जैसी आप उसे press करेंगे तो आपका start button open हो जाए आपका start button से आपका जो contents है वो उसके अंदर के दिखाई दे जाएंगे आपको okay तो आपका start button click the start button you will see a list apps or programs API जो भी list है उसकी जो भी उसमें apps हैं वो आपको API होने लगे अब आपके लिए बास sub menu की sub menu क्या होता है sub menu अभी बात होती है हमारी Mac के इसके अंदर का ही पार्ट है sub menu sub menu किसे बोलते हैं जब किसी चीज के अंदर यानिकि कोई माती जे एक हमने app लिया Microsoft Office तो Microsoft Office लेखा हुआ वाला जो menu है उसके बराबर में एक step से डाउन बनावा होता है यह जो आपका डाउन एरो बनावा होता है तो यह जो डाउन एरो है वो क्या करेगा आपका वो जिसके अंदर से और भी option करेंगे जैसे Microsoft Office के अंदर क्या करेंगा सकता है MS PowerPoint, MS Excel, MS Word इस चैप सो बहुत सारी option फूर करेंगे आ सकते हैं तो यह जो option को होते हैं जैसे जिसके अंदर डाउन एरो होता है वो क्या कराते हैं इसके सब मेन्यू कराते हैं वो सब क्या है इसके सब मेन्यू है ओके यह मेन्यू होगा एक तरीके से और वो सब मेन्यू होगा तो यह चीज आपकी important है अब प्रेस्टा विंडो की ऑन्ट की बाने से क्या होता है त Chuuk ब्लाइन ओप्शन होता है कि इसमें टाइस कि यह उपन करते हैं जब आप इसे उपन करते हैं तो ऑपन करने पर जो एक साइड में जब उपन करेंगे तो टाइस मनी भी दिखाएगी टाइस जिसमें वैदर आता है कलेंडर आता है ठीक है विंडोस 10 की बात कर रहा हूं के बद तो आपका इसमें और भी आइकन्स आते हैं तो यह अलगर उसमें रिप्रजेंट करते हैं लिए टाइस किसको रिप्र से आइट यह राइट से लाइट तो वह आयेट पाल धी करता है तो भी ताइस कैसे होती के आपको एपसे में और Kollegen और यह अडिनérie को जो इतने ओन कि appear on the left side for example the weather app shows the current weather condition weather app इसके अंदर आपको दिखाए देगा वो current weather condition जो भी आपकी है उस्टेंड की वो आपको दिखाए दिखाएगा ओके तो next चीज आपकी आती है इसमें आप पावर option तो आप start button पर click करने हैं तो start button पर click करने पर आसरे आपको यहां पर तो यहां पर इसके बराबर में चोटी सी विट्टो और और के आती है यहां पर नहीं आता है पावर option गिए अप कैसा होता है जो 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 क्लिक करते है तो उससे यह तने सारे खोंते हैं कि एक आपका आता है रीश्टार्ट करने के लिए एक आता है आपका आपका पावर और आपके चाहले होड़ाइए तो आप पावर करना चाहिए तो आप करना चाहिए इस हमारी बिंडो कर्दों चाहिए या करना चाहिए ऑो के उसके बाद में हमें पावर टरें यान दो यान मी कि तो आपको उस्पे क्लिक करने के बाद में वह धीरे धीरे प्रसेसिंग लेगा और बंद हो जायागा, फिर उसके बाद मॉनिटर की लाइट आफ करनी चाहिए, ठीक है, और आपको UPS वगरा आफ करके बिल्गुल प्रॉपर तरीके से आफ करना चाहिए, हर एक चीज को जैसे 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 ओपन करते हुए आते हैं, वैसे वैसे आपको और भी करना चाहिए, उसी तरीके से आपका जो पंपिटर है, वो सही चाहिएगा, वना विड़ो करण हो जाती है, ठीक है, पंपिटर में प्रवलम आने की चांसे रहती है, तो आपका आता है, अब इसके अंदर, बात चलाता है, पावर यह बात चाहर सिस्टार और चल्दी स्टार्ट हो जाता है यहां तुम्हें छोड़ाता वो असानी से तुम वहाँ पर वापश आ सकते हैं यह का इसके लागा सकते हैं जिसके आप इसके लागा सब्सक्राइब कर देता है याप क्या होगा होगा सब्सक्राइब को अजिसे कि अगें और विशिप कर देता है जैसा मोईल से नेयुक्तर हो अपको और स्टार्ट कर देंगा वहाँ धुय। आपने आपकी स्टार्ट करने की रद नहीं होती है तो यह स्टार्ट कर देता है तो इसके बारे में अब कॉमक अब करेंगे तो इससे पहले आपको कहते हैं अगर मेरी वीडियो अच्छी रगी हो आपको अच्छे समझ में आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गां सब्सक्राइब करेंगे लाइफ करेंगे और धन्यवाद आपका और गुडबाई बच्चों ठीक है थेंक्य बग्चे समझ में आपका और बड़ने करेंगे लाइब करेंगे